Hello, good morning all of you. स्वागत है आप सभी लोगों का Focus concepts में। देखो, आज जिस पेपर के हम मैथ्स के सॉल्यूशंस करेंगे, ये एक नॉन टीचिंग एग्जाम रहेगा, Stenographer ENGLISH, और 14 अगस्त 2021 की आंसर की है, जिसकी टाइमिंग साढ़े बारह से ढाई थी। कंप्लीट पीडीएफ है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जा रहा है। और जैसे कि एक नॉन टीचिंग एग्ज़ाम है, तो यहाँ पर आपको हर एक सब्जेक्ट में ना 40 क्वेश्चन मिलेंगे। मैथ्स में भी देखो आपको टोटल 40 क्वेश्चन मिलने वाले हैं और दो पार्ट्स में मैं उनको सॉल्व कराऊंगा। आज मैथ्स में हम फर्स्ट पार्ट सॉल्व करेंगे, टोटल 20 क्वेश्चन आपको मिल रहे होंगे। और बिल्कुल इसके बाद कल जो आपको वीडियो मिलेगी उसमें अगला मतलब जो है मैथ्स का सेक्शन रहेगा, अगले 20 क्वेश्चन रहेंगे। कौन से भाई आज के 20 क्वेश्चन है, एक एक करके बड़े ध्यान से देखो, हमें समझना है। पहला क्वेश्चन आपको नज़र आ रहा है, देखो धीरे धीरे, ये क्वेश्चन है एवरेज का, एवरेज एज। कहता है कि एक पति, उसकी पत्नी और उनके बच्चे, यानी कि 3 मेंबर्स है ये, और एवरेज एज इनकी बता रखी है औसत आयु, लेकिन 4 साल पहले, और वो 27 वर्ष थी। 3 वर्ष पहले भी हमें एक औसत बता रखा है, और ये औसत ना पति और पत्नी का है, 37.5 वर्ष। अब बच्चे की देखो वर्तमान आयु निकालनी है, कहने का मतलब है आपको जितने भी एवरेज दे रखे हैं ना, आप उसको वर्तमान में लेकर आओ। जैसे एक एवरेज तो देखो आपको 27 दे रखा है, ये 27 वर्ष तो था 4 साल पहले। अगर प्रेजेंट में ये एवरेज चाहिए, कुछ नहीं सोचना आपने, सीधा सीधा 4 जोड़ देना है। तो आप बोलोगे 3 मेंबर्स का जो एवरेज है वर्तमान में वो 31 होगा, और अगर 31 एवरेज होगा तो सम कितना होगा, योग कितना होगा, तो आप समझ रहे हो 3 गुना 31, यानी कि तीनों मिलाकर वर्तमान में ये 93 वर्ष के हैं। अगला एवरेज देखो आपको 3 वर्ष पहले का मिल रहा है, और ये पति और पत्नी का है, यानी 2 मेंबर्स का। अब जैसे कि 3 वर्ष पहले एवरेज 37.5 था, तो वर्तमान के लिए आप समझ रहे हो 3 जोड़ने हैं, तो आप बोलोगे 40.5। और अगर 40 पॉइंट एवरेज 2 का है तो 2 से आप मल्टीप्लाई करोगे, और मल्टीप्लाई करने पे आपको मिलेगा 81 ईयर। अब ऐसा है देखो, वर्तमान में ही 3 लोगों का योग इतना है और उन्हीं में से 2 लोगों का 81 है, तो बचे एक मेंबर की जो एज होगी वो 12 साल होगी, और एक मेंबर कौन बचा, तो बच्चा। इस बच्चे की वर्तमान आयु रहेगी 12 साल। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर 2 आपको नजर आ रहा है, बिल्कुल आसान आसान क्वेश्चन है इस फर्स्ट पार्ट में। कहता है कि 2 क्रमिक छूट, क्रमिक छूट का मतलब होता है देखो सक्सेसिव डिस्काउंट, तो 2 सक्सेसिव डिस्काउंट यहाँ पर है, एक 10% है, दूसरा 20% है। पूछा है एकल समकक्ष छूट प्रतिशत का मान क्या है। इसका मतलब है ये दोनों सक्सेसिव डिस्काउंट जो बराबर होंगे सिंगल डिस्काउंट के, तो वो सिंगल डिस्काउंट कितना है।
अब देखो पहले भी मैंने आपको बताया कि अगर जो दो सक्सेसिव डिस्काउंट्स हैं तो आप उसको सिंगल डिस्काउंट में इस फॉर्मूले के थ्रू कन्वर्ट कर सकते हो, x plus y minus X Y by hundred. ये दो सक्सेसिव डिस्काउंट को सिंगल डिस्काउंट परसेंट में बदलते हैं। एक्स का मतलब जैसे कि दस है, वाई का मतलब बीस है और एक्स वाई का मतलब आप समझ रहे हो दो सौ होगा, दस गुना बीस अपॉन में हंड्रेड। तो इसको कैलकुलेट करने पे देखो दस और बीस तीस और तीस में से दो गया अट्ठाईस, अट्ठाईस परसेंट का यहाँ पर सिंगल डिस्काउंट आप कह सकते हो। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो आपको नज़र आ रहा है, एक नंबर आपको यहाँ दे रखा है one four two A three five और कहता है कि ये नंबर ना पूरा पूरा भाई डिविजिबल है इलेवन से, विभाज्य है ग्यारह से, एक ही जगह पर कौन सा अंक होना चाहिए। अब ग्यारह का डिविजिबिलिटी टेस्ट आप सभी को पता है, देखो मतलब एक एक डिजिट को छोड़ते हुए चलना है, आपको सम करना है। तो जब आप इनको जोड़ोगे देखो पाँच प्लस ए प्लस चार, तो आप कह सकते हो नाइन प्लस ए बनेगा। अच्छा जो डिजिट्स हमने छोड़े हैं अब उनको गिनना है, एक और दो तीन, तीन और तीन छः। अब देखो इन दोनों का अंतर या तो होना चाहिए ज़ीरो या फिर एक ऐसा नंबर होना चाहिए जो ग्यारह का मल्टीपल हो, ग्यारह के टेबल में आए, तब जाकर ये नंबर पूरा पूरा डिविजिबल होगा, विभाज्य होगा ग्यारह से। अब देखो नौ में आप कुछ भी जोड़ लो, लेकिन उसमें से छः घटाने पे ज़ीरो तो आप लेके आ ही नहीं सकते। तो अब आप ये सोचो कि ग्यारह अंतर कैसे बने, और ग्यारह अंतर बनाने के लिए देखो इधर कुछ जोड़ना होगा। कुल मिलाकर अगर इन दोनों का अंतर ग्यारह है तो आपको समझ में आनी चाहिए ये बात कि यहाँ पर सत्रह बनाना होगा, सत्रह में से छः गया तभी ग्यारह बचेगा, और ये सत्रह तब बन रहा होगा जब एक ही जगह पर आप आठ रखोगे, नौ और आठ सत्रह तभी बनता है। तो ए का मान हमसे पूछा गया है, उसका आंसर रहेगा आठ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ कहता है कि दो अंक की संख्या और अंकों को आपस में बदलकर जो संख्या प्राप्त होती है तो उन दोनों संख्याओं के बीच का अंतर चौवन है, अंकों के बीच का अंतर क्या है। अब देखो ट्रेलर में आपको पहले ही बता रहा हूँ, ये फिफ्टी फोर बस आपको मुझे ये बताना है नाइन के टेबल में कितनी बारी में आता है। आप बोलोगे सिक्स टाइम्स में, तो बस अंकों के बीच का अंतर ना छः रहेगा, छः इसका आंसर है। अब कैसे ऐसा होता है वो मैं आपको समझा देता हूँ। अब मान लो कोई भी यहाँ पर दो अंकों की संख्या है, एक्स वाई मान लेते हैं। अब जैसे मैं आपसे पूछूँ कि भाई एक्स वाई को लिखते कैसे हैं, तो एक्स क्योंकि यहाँ पर दहाई अंक पर है तो आप उसको दस से मल्टीप्लाई करके लिखोगे, और उसी तरीके से जो वाई यहाँ पर है ना इकाई अंक पर है तो आप इसको एक से मल्टीप्लाई करके लिखोगे। कुल मिलाकर एक्स वाई को लिखने का तरीका होता है टेन एक्स प्लस वाई।
उसी तरीके से अगर मैं आपसे पूछूं कि अगर इस नंबर को पलट कर लिखा जाए तो आप बोलोगे वाई एक्स लिखना होगा। अब वाई एक्स को लिखने का क्या तरीका होगा, तो आप बोलोगे टेन वाई प्लस एक्स, सीधा सीधा मैं लिख देता हूँ। और अभी देखो आपको ना इन दोनों का डिफरेंस करना है, अंतर करना है। ये यहाँ पर ओरिजिनल नंबर है और ये नया नंबर है। तो जब आप अंतर करोगे, मतलब इसमें से आप इसको घटाओगे, तो आप समझ रहे हो ये साइन माइनस हो जाएगा। अब दस एक्स में से भाई इस एक्स को घटाएंगे हम तो नौ एक्स बचा। उसी तरीके से जब आप वाई में से माइनस दस वाई करोगे तो माइनस का नाइन वाई बचा। और आप यहाँ से अगर नाइन को कॉमन ले लेते हो ना तो ब्रैकेट में बचा एक्स माइनस वाई। तो यहाँ से हमें रिजल्ट ये मिल रहा है कि किसी भी दो अंकीय संख्या को अगर हम पलटते हैं तो ओरिजिनल नंबर और पलटने के बाद बना नया नंबर, उन दोनों के बीच का अंतर हमेशा नौ के पहाड़े में आएगा। और नौ के पहाड़े में कितनी बारी में आएगा, तो जितना x माइनस वाई होगा। X माइनस वाई का मतलब है दोनों अंकों के बीच अंतर। तो इसलिए मैंने आपको समझाया था, देखो ये 54 आना तय है नौ के पहाड़े में, और जितनी बारी में आ रहा है बस वही होगा दोनों अंकों के बीच का अंतर। तो छः इस सवाल का आंसर है। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर फाइव आपको नज़र आ रहा है और रेशियो का बहुत फेमस क्वेश्चन है, पॉपुलर क्वेश्चन है, अक्सर रिपीट होता है। आपको बता रखा है एक बटुए में, वॉलेट में एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये, तीन तरीके के सिक्के हैं। मैं यहाँ लिख देता हूँ एक रुपये, दो रुपये और पाँच रुपये। अब जो ये सिक्के हैं ना, देखो वो किस रेशियो में आपको बता रखा है, two ratio five ratio three, मतलब एक ही रेशियो है कॉइन्स का। और हमें ये भी बता रखा है कि इस वॉलेट में जो टोटल अमाउंट है ना, देखो वो चौवन रुपये है। तो आपको बताना है दो रुपये के सिक्के यहाँ पर कितने हैं। आप करोगे क्या, देखो यहाँ पर एक रेशियो बनाओ अमाउंट का। जैसे अगर दो सिक्के हैं एक रुपये वाले, तो आप बोलोगे दो रुपये तो यहाँ से बने, दो रुपये वाले पाँच सिक्के हैं, आप समझ रहे हो दो दो वाले पाँच सिक्के होंगे तो दस रुपये बनेंगे। और उसी तरीके से पाँच रुपये के तीन सिक्के होने का मतलब है पंद्रह रुपये। तो अगर वाकई में ही सिक्के दो, पाँच और तीन होते तो इस बटुए में, इस वॉलेट में दस और दो, बारह और पंद्रह, सत्ताईस रुपये बन रहे होते। लेकिन बन यहाँ पर देखो चौवन रुपये रही है, मतलब डबल। तो आप करोगे क्या, सिक्कों की संख्या को भी डबल करोगे और इनसे बना जो अमाउंट है उसको भी डबल कर दो, तो ये रियल डाटा बन जाएगा। अब आपसे पूछा जा रहा है देखो कि दो रुपये के कितने सिक्के हैं, तो आपके सामने है पाँच गुना दो यानी कि दस सिक्के। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स आपको नजर आ रहा है, कहता है पचास विषम प्राकृत संख्याओं का गुणनफल क्या होगा। इंग्लिश में अगर इसको कन्वर्ट करें तो इसका मतलब है what is the product of first fifty odd natural numbers. अब देखो जो विषम संख्या है उनको ऑड नंबर्स बोला जाता है, जैसे कि वो एक से शुरू होती है और एक के बाद जो अगला आपको ऑड नंबर मिलेगा वो तीन मिलेगा। तो इस तरीके से देखो आपको मल्टीप्लाई करना है नंबर्स को, और ऐसे टोटल पचास नंबर होंगे।
कोई ज़रूरत नहीं है उन सभी नंबर्स को जानने की या फिर लास्ट नंबर क्या होगा, कुछ भी ज़रूरत नहीं है। आप एक बार मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करो। देखो एक गुना तीन तीन विषम बन रहे हैं, तीन गुना पाँच पंद्रह का पाँच ले लो आप, यूनिट डिजिट से आप पहचान लोगे इवन है या ऑड है, और पाँच सत्ते पैंतीस का फिर से पाँच, मतलब हमेशा जो ये रिजल्ट बनेगा ना ये विषम बनेगा। तो आंसर इसका रहेगा कि रिजल्ट जो भी होगा वो विषम होगा। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर सेवन्थ आपको नजर आ रहा है, बता रखा है कि दो संख्याओं का एलसीएम तीन सौ छत्तीस है, दो संख्या जिनकी बात हो रही है उनका अनुपात आठ अनुपात सात है, तो वो दोनों नंबर्स क्या होंगे। अब देखो आठ अनुपात सात में दो नंबर्स का होने का मतलब है कि अगर हम नंबर्स बनाएं तो आठ एक्स और सात एक्स कह सकते हैं, आठ और सात तो रेशियो होता, नंबर्स की अगर बात होगी तो आप बोलोगे आठ एक्स और सात एक्स। अब जैसे मैं आपसे पूछूँ इन दोनों का एलसीएम बताओ, तो आप बोलोगे एक्स तो दोनों ही जगह पर है, उसको एक बार ही लिखना है, और उसके अलावा आप लिखोगे सात गुना आठ। तो मतलब अपना एलसीएम तो इन नंबर्स के थ्रू इतना बनना चाहिए, बट वो हमें गिवन तीन सौ छत्तीस है, और आप बहुत आसानी से यहाँ पर एक्स की वैल्यू निकाल सकते हो। आप चाहो तो सात और आठ से इसको अलग अलग काट लेना, वरना सात गुना आठ छप्पन होता है, छप्पन से आप सीधा काट सकते हो। आपको एक्स की वैल्यू ना सिक्स मिलेगी। अब आपसे जैसे कि नंबर्स पूछे जा रहे हैं तो आप एक्स की जगह बस सिक्स लिख दो, तो एक नंबर हो गया आठ गुना छः अड़तालीस, और दूसरा नंबर सात गुना छः हो गया बयालीस। तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन था। चलते अगले क्वेश्चन पर। अब देखो ये जो क्वेश्चन है एवरेज का, ये कई बार रिपीट हो चुका है। कहता है कि बीस पूर्णांक का औसत शून्य है, तो अधिक से अधिक कितनी संख्या शून्य से अधिक हो सकती है। आपको देखो समझना है यहाँ पर टोटल बीस नंबर है और इन बीस नंबर्स का जो एवरेज है वो ज़ीरो है। तो एवरेज अगर ज़ीरो है तो इसका मतलब इन सभी संख्याओं को जोड़ने पर भी ज़ीरो बना होगा, क्योंकि आप समझते हो एवरेज कैसे निकालते हैं। जो भी सम बनता है, योग बनता है संख्याओं का, उसको हम डिवाइड करते हैं नंबर ऑफ़ टर्म्स से। अब नंबर ऑफ़ टर्म्स तो देखो बीस है, और अगर आप एवरेज चाहते हो ज़ीरो आए तो आपको सम भी ज़ीरो रखना पड़ेगा। तो कहने का मतलब है इन बीस संख्याओं का ना हमें योग जो है वो ज़ीरो बनाना है। और ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि हम हर संख्या को ज़ीरो लेके चलें, बहुत सारे नंबर्स को हम ज़ीरो से ऊपर लेके चल सकते हैं, वही हमसे पूछा है। तो आंसर अपना रहेगा उन्नीस। उन्नीस नंबर को आप जितना मर्जी ले लो, मैं कह रहा हूँ इनको जोड़ के आप एक करोड़ बना लो, तो जो बीसवीं संख्या होगी ना इसको हम क्या करेंगे, उतना ही माइनस में ले लेंगे, यानी माइनस का एक करोड़। तो एक करोड़ से एक करोड़ कट के ज़ीरो हो गया। तो बस यही हमसे पूछा है अधिकतम कितनी संख्याएं हो सकती है ज़ीरो से ऊपर, तो आप बोलोगे उन्नीस। एक संख्या को आपको छोड़ना होगा क्योंकि जितना योग बनाएगी उन्नीस संख्याएं, बीसवीं संख्या को उतना ही हमें माइनस में लेना होगा, तो एक संख्या को छोड़कर बाकी सभी संख्याएं जो है वो ज़ीरो से ऊपर हो सकती है।
क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखो आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पर आपको बताया अदिति और आयुषी का जो वेतन है देखो वो टू रेशियो फाइव के अनुपात में है। अब क्या करना है, उनके वेतन में वृद्धि होती है इतना इतना परसेंट, तो जो नया वेतन है उसका अनुपात बताना है। अब देखो इसको 200 और 500 मान लो, मतलब इसी रेशियो में आप जो मर्जी नंबर मानो। अब 20% जैसे कि इसके वेतन में वृद्धि हुई है तो आप समझ रहे हो 200 का 20% 40 होता है। और उसी तरीके से देखो यहाँ आयुषी के वेतन में 12% की वृद्धि हुई है, 500 का 12% आप समझते हो 60 होता है। तो जो नया वेतन इनका बना वो 240 और 560 बना। और इनका जो रेशियो होता है देखो आप जब काटोगे 8 से 3 बारी और 8 से 7 बारी, तो 3 रेशियो 7 में इनका रहेगा नया वेतन। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर टेंथ कहता है कि भाई दो यहाँ पर पॉजिटिव इंटीजर्स हैं और P और Q उनके नाम हैं, तो जब हम P को डिवाइड करते हैं 5 से तो हमें यहाँ पर रिमाइंडर मिलता है 3। उसी तरीके से अगर हम Q को डिवाइड करें उसी 5 से तो रिमाइंडर हमें मिलता है 4। अब आपको क्या बताना है, देखो आप डिवाइड करोगे P माइनस क्यू को, और P माइनस क्यू को जो डिवाइड करना है वो भी 5 से ही करना है, रिमाइंडर बताना है। अब क्या यहाँ पर P और Q की वैल्यू है कुछ भी जानने की ज़रूरत नहीं है। आप देखो अलग अलग डिवाइड कर सकते हो, आप P को अलग से डिवाइड कर लो 5 से, और ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ देखो बता रखा है हमें कि जब P को 5 से डिवाइड किया तो रिमाइंडर 3 आया था, तो आप बोलोगे यहाँ तो रिमाइंडर आ गया 3। उसी तरीके से जब Q को हम डिवाइड करेंगे 5 से तो भी आपको पता है रिमाइंडर 4 आएगा, और बीच में देखो इनके माइनस है तो आप माइनस कर दो। आप बोलोगे रिमाइंडर जो है माइनस का 1 आना चाहिए, लेकिन आपको पता है रिमाइंडर होता है पॉजिटिव, तो कभी अगर नेगेटिव रिमाइंडर आ भी रहा है उसको पॉजिटिव कैसे बनाना है मैं यहाँ लिख देता हूँ। जो भी नेगेटिव रिमाइंडर है बस आप उसमें डिवाइज़र यानी कि भाजक जिससे आप डिवाइड कर रहे हो बस उसको ऐड कर देना है, और माइनस का 1 प्लस का 5 आप समझ रहे हो 4, तो जिसका रिमाइंडर नेगेटिव में माइनस वन होता है तो उसी का पॉजिटिव रिमाइंडर 4 होता है। 4 इस सवाल का आंसर है। क्वेश्चन नंबर 11 देखो फिर से एक बेसिक और अच्छा क्वेश्चन है, मतलब पेपर में ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे आपको ज़रूर। कहता है कौन सी सबसे छोटी संख्या है जिसे 2832 में जोड़ा जाना चाहिए ताकि जो योग बनेगा, मतलब कुछ जोड़ने पर जो योग बनेगा वो 41 से संपूर्ण रूप से मतलब कम्प्लीटली डिविजिबल हो। अब सबसे पहले देखो आपको करना क्या होगा, 2832 को ना 41 से डिवाइड करो और कारण जानो कि ये डिवाइड पूरा हो रहा है या नहीं हो रहा, और नहीं हो रहा तो क्यों नहीं हो रहा। तो 41 से जब आप इसको डिवाइड करना शुरू करोगे तो 41 का टेबल देखो हम कितनी बारी पढ़ सकते हैं, आप एक बारी छः बारी पढ़ के देखो, तो आपको मिल रहा है टू फोर्टी सिक्स। और सेवन बारी में आप समझ रहे हो एक और फोर्टी वन अगर हम जोड़ें तो ये इतना बन जाएगा, मतलब ज़्यादा हो जाएगा। तो आप इसको छः बारी पढ़ो, छः बारी में बनाया इसने टू फोर्टी सिक्स। अब कितना बचा देखो, तेरह में से छः गया सात, सात में से चार गया तीन, और यहाँ से आप दो भी उतार लो। अब फोर्टी वन का टेबल देखो, आप नौ बारी पढ़ के देखो तो आपको मिलेगा कितना, नौ और नौ गुना चार छत्तीस, थ्री सिक्सटी नाइन। तो अब देखो यहाँ आपको कारण पता चला कि ये नंबर पूरा पूरा डिवाइड क्यों नहीं हो पाया। तो यहाँ पर रिमाइंडर थ्री बचा। अब रिमाइंडर थ्री का मतलब होता है कि तीन एक्स्ट्रा है, मतलब अट्ठाईस सौ बत्तीस में तीन एक्स्ट्रा है। अगर आप तीन इसमें से कम कर लेते हो तो ये नंबर पक्का डिविजिबल होगा फोर्टी वन से। या फिर एक दूसरी बात और भी है, देखो हमें घटाना नहीं है, अगर घटाने के लिए कहता तो हम तीन घटा देते। उसने बोला क्या हम जोड़ें, तो अब आप ये देखो ये फोर्टी वन से कितना कम है तीन, अब बोलोगे थर्टी एट। तो अगर हम थर्टी एट इस नंबर को और दे दें और ये तीन और भी है, मतलब थर्टी एट के साथ ये फोर्टी वन बना देगा, तो हम फोर्टी वन से इस नंबर को पूरा सत्तर बारी बढ़ सकते हैं फिर। तो अगर माइनस करना होता तो देखो तीन माइनस करना होता, और अगर जोड़ने की बात आ रही है तो आप देखोगे फोर्टी वन से ये रिमाइंडर कितना कम है, तो थर्टी एट हमें इसमें जोड़ना होगा तब जाकर ये फोर्टी वन से होगा डिविजिबल। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ आपको नज़र आ रहा है, कहता है एक पाठशाला में साठ परसेंट लड़के हैं और चालीस परसेंट लड़कियाँ हैं। अब देखो साठ परसेंट को आप साठ ही मान लो, चलो साठ है यहाँ पर आ, लड़के यानी कि बॉयज़, और जो गर्ल्स है वो है यहाँ पर फोर्टी। तो छात्रों को क्या करना है, देखो दो ग्रुप्स में बांटना है। अब एक ग्रुप का नाम है अंबेडकर हाउस और दूसरा है भगत सिंह हाउस। तो अंबेडकर हाउस में यहाँ लिख देते हैं देखो अंबेडकर और दूसरा भगत सिंह। तो अंबेडकर हाउस में ना चालीस परसेंट लड़के हैं, देखो लड़के आपको नज़र आ रहे हैं साठ, और साठ का जब आप चालीस परसेंट निकालोगे तो चौबीस आ जाएगा। देखो ऐसे जब आप निकालोगे तो चौबीस तो है देखो यहाँ पर लड़के, और लड़कियाँ यहाँ बता रखी है साठ परसेंट, तो लड़कियाँ टोटल तो चालीस है और उसी का साठ परसेंट ये भी देखो कितना आ जाएगा चौबीस। तो चौबीस लड़के चौबीस लड़कियाँ, यानी कि सौ में से देखो टोटल बच्चे सौ है, सौ में से अड़तालीस तो ए में है, तो इसका मतलब बावन बच्चे ग्रुप बी में होंगे जिनमें लड़के भी और लड़कियां भी हैं। और वही हमसे पूछा है भगत सिंह हाउस में कितने प्रतिशत छात्र हैं, तो बावन छात्र क्योंकि सौ में से है और सौ का मतलब ही परसेंटेज होता है, तो आंसर रहेगा बावन परसेंट। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर थ्री है, कहता है कि एक संख्या का बयालीस परसेंट सतासी कम है, और सतासी किससे कम है, तो सात सौ चालीस के साठ परसेंट से। अब देखो यहाँ पर आप सात सौ चालीस का तो साठ परसेंट निकाल ही दो, तो यहाँ से देखो आपको कितना मिलेगा, चौहत्तर गुना छः, सत्तर गुना छः आप समझते हो चार सौ बीस होता है और चार गुना छः चौबीस होता है। तो यहाँ से रिज़ल्ट मिला हमें ट्रिपल फोर। तो आप एक काम करो, अब इस लाइन को काट दो और यहाँ ट्रिपल फोर लिख लो। तो बयालीस परसेंट जो है एक नंबर का वो एट्टी सेवन कम है, मतलब सॉरी ये आपको जो काटना है ना, आप इसको काटो। साठ परसेंट ऑफ सात सौ चालीस को आप लिखोगे फोर फोर फोर। और सतासी का मैं देखो ये वाला रिज़ल्ट किससे, चार सौ चवालीस से। तो चार सौ चवालीस में से अब आप सतासी जब घटाओगे तो आपको मिलेगा देखो कितना, सात और तेरह में से आठ गया पाँच और तीन, तो तीन सौ सत्तावन असल में किसी संख्या का बयालीस परसेंट है। वो नंबर एक्स है और उसका बयालीस परसेंट ऐसे आप लिखोगे। तो यहाँ से देखो जब एक्स की वैल्यू आप निकालोगे तो तीन सौ सत्तावन उधर रहेगा और ये इधर आकर सौ बटे बयालीस हो जाएगा। अब आप इसको देखो इक्कीस से काट लो दो बारी, और इक्कीस से ये कितनी बारी कटेगा, इक्कीस से एक बारी इक्कीस हुआ, बचा वन फोर्टी सेवन और सात बारी, जबकि दो इसको काट पा रहे सौ को पचास बारी। सत्रह गुना पचास आप समझ रहे हो आठ सौ पचास। आप चाहो तो एक पूरी लाइन में इक्वेशन बना के भी कर सकते हो, जैसे मर्जी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो, कहता है कि रवि को क्या करना था, दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करना था। अब उसने क्या किया कि जैसे दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है, एक नंबर दूसरा नंबर, इस नंबर के बारे में तो देखो हमें पता ही नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो नंबर मल्टीप्लाई उसे करना था वो फोर्टी सेवन से करना था, बट वो गलती से ना इसको मल्टीप्लाई कर गया सेवेंटी फोर से। तो उसके परिणाम स्वरूप क्या रहा कि ये जो प्रोडक्ट है ना, ये वाला प्रोडक्ट ये पाँच सौ तेरह से बढ़ गया, मतलब इस प्रोडक्ट का और इस प्रोडक्ट का जो अंतर है वो पाँच सौ तेरह है। तो आपसे पूछा जा रहा है न्यू प्रोडक्ट, न्यू प्रोडक्ट का मतलब ये वाला। अब देखो आप यहाँ पर करोगे कैसे, आप मान लो कि वो नंबर एक्स था, मतलब फॉर्मेलिटी के लिए आपको एक्स मानना है, तो आप समझ रहे हो ये वाला प्रोडक्ट फोर्टी सेवन एक्स बना, ये वाला प्रोडक्ट सेवेंटी फोर एक्स बना, और जैसे कि ये वाला प्रोडक्ट पाँच सौ तेरह जाता है इस प्रोडक्ट से, तो आप माइनस कर लो, चौहत्तर में से जब आप सैंतालीस घटाओगे तो आपको मिलेगा सत्ताईस एक्स, और सत्ताईस एक्स की ही वैल्यू यहाँ पर पाँच सौ तेरह होनी चाहिए। एक्स की वैल्यू जब आप निकालोगे पाँच सौ तेरह बटे सत्ताईस तो आपको ना उन्नीस मिल जाएगी। और अगर एक्स की वैल्यू उन्नीस मिल रही है तो देखो आपसे नया प्रोडक्ट पूछा जा रहा है, यानी कि x into seventy four, x का मतलब nineteen, nineteen into seventy four आपको करना है। और यूनिट डिजिट जब आप देखोगे ना, नौ गुना चार छत्तीस का छः, सिर्फ इसी ऑप्शन में यही आप छोड़ देना।
इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, कहता है भाई उन्नीस से लेके नवासी, एट्टी नाइन तक कितनी संख्या है जो सात से पूरी तरह से विभाज्य है। अब आप क्या करो, देखो यहाँ पर अगर मैं आपसे पूछता एक से लेके एट्टी नाइन तक बताओ, तो जब भी एक से शुरुआत होती है ना तो बहुत आसान होता है नंबर्स को गिनना। आप लास्ट नंबर को पकड़ के बस डिवाइड कर दो जो आपको ढूंढना है। सात ढूंढना है, सात से डिवाइड कर लो कि सात एकम सात बचा दो और नौ और सात चौक अट्ठाईस। तो आप बोलोगे कि चौदह बारी सात आएगा, मतलब एक से लेके एट्टी नाइन तक जो सेवन से कटने वाले नंबर होंगे ना वो फोर्टीन होंगे। अब हमें देखो कहाँ से गिनना शुरू करना है, उन्नीस से। तो आप समझ पा रहे हो कि उन्नीस तक जो सात से पूरी तरीके से नंबर विभाज्य है वो एक तो सात होगा और एक चौदह होगा। अच्छा एक आ, मतलब कुछ शायद हमने गड़बड़ी कर दी, आंसर ऐसे नहीं आएगा, दोबारा से करते हैं एक बारी। चलो यहाँ देखो 89 तक मैंने आपसे पूछा था कि कितने सात आएंगे, तो 89 को आपने सेवन से डिवाइड किया, सेवन से वन बारी गया था और पता नहीं ये मैंने कैसे मतलब गलत कर लिया, उसके लिए सॉरी। तो भाई बारह बारी आएंगे यार, एक से लेके एट्टी नाइन तक बारह बारी। और जैसे कि मैंने आपको बताया था हमें उन्नीस से गिनना शुरू करना है, तो उन्नीस तक जितने भी सात आए हैं, आप समझ रहे हो दो ही नंबर आए होंगे सात से घटने वाले, उनको बस आप घटा लो, तो उन्नीस से नवासी तक होंगे दस। बाकी एक और तरीका मैं आपको यहाँ बता देता हूँ, देखो दूसरा तरीका ये होगा कि उन्नीस के बाद जो पहला नंबर होगा सात के पाड़े में आने वाला वो इक्कीस होगा, इसके बाद अट्ठाईस होगा, आप समझ रहे हो सात सात के अंतर के बाद। और अगर मैं आपसे सीधा पूछूं कि लास्ट नंबर बताओ तो वो भी आप समझ रहे हो चौरासी होगा। अब ये एक एपी सीरीज़ बन रही है जहाँ पर डिफरेंस हर दो डिजिट के बीच में सेम मिलेगा सेवन का। और एपी सीरीज़ में नंबर ऑफ़ टर्म्स को गिनने का फॉर्मूला होता है last term minus first term divided by common difference plus one. Last term यहाँ पर एट्टी फोर है, फर्स्ट टर्म यहाँ ट्वेंटी वन है, कॉमन डिफरेंस यहाँ सेवन है प्लस वन। तो आप ऐसे भी इसको सॉल्व करोगे तो भी आपको मिल जाएगा दस। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपको नज़र आ रहा है, कहता है कि एक चित्रकारी पाँच प्रतिशत के लाभ पर बेची गई थी, मतलब एक पेंटिंग आप कह सकते हो पाँच परसेंट लाभ पर बेची गई थी। अगर इसे तीस रुपये और ज़्यादा में हम बेचते तो फिर हमें पाँच परसेंट नहीं बल्कि दस परसेंट का लाभ होता, और लागत मूल्य हमें निकालना है इस पेंटिंग का। अब देखो सबसे अच्छा तरीका क्या हो सकता है कि आप इस पेंटिंग का सीपी ना सौ रुपये मान लो क्रय मूल्य, कि खुद हमें ये सौ रुपये की पड़ी थी और हमने इसको पाँच परसेंट के लाभ पर बेचा एक सौ पाँच में।
अब जैसे कोई हमसे कह रहे कि अगर हम तीस रुपये ज़्यादा में बेचते इसको तो दस परसेंट का प्रॉफिट हो जाता। अब तीस रुपये तो आप गलती से बीच में लेके आना मत, क्योंकि आपने खुद से एक डाटा तैयार किया है, खुद से माना एज्यूम किया है, और ये तीस रुपये रियल डाटा है और दोनों डाटा कभी मिक्स नहीं होते। लेकिन आप इस पर काम कर सकते हो कि दस परसेंट का प्रॉफिट होता तो यानी यही सौ वाला सामान एक सौ दस में चला जाता, और एक सौ पाँच से एक सौ दस का मतलब है पाँच रुपये ज़्यादा में बेचना पड़ता है हमें, जबकि यहाँ हमें बता रखा है तीस, तो इस पाँच की वैल्यू तीस है, आप समझ रहे हो, एक की वैल्यू सिक्स हुई और सी पी यानी सौ, तो सौ की वैल्यू होगी छः सौ। छः सौ रुपये रहेगा इस पेंटिंग का क्रय मूल्य। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आप देख पा रहे हो, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। कहते हैं छः सौ का कितना परसेंट चार सौ बीस है, तो चार सौ बीस वो नंबर है जिसका हमें प्रतिशत निकालना है, और प्रतिशत हमेशा किसी की तुलना में निकलता है। तुलना देखो छः सौ से हो रही है, और जैसे कि मतलब होता है परसेंटेज का सौ पर, तो सौ से आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा सत्तर परसेंट। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर एट फिर से प्रॉफिट एंड लॉस का है। कहता है कि एक दुकानदार ने एक वस्तु को बेचकर सत्तर परसेंट का लाभ अर्जित किया। तो देखो आप इसको लिख ऐसे सकते हो कि अगर दुकानदार को ये सामान सौ में पड़ा होगा तो उसने ये वाला सामान एक सौ सत्तर में बेचा होगा, और प्रॉफिट परसेंट आप समझ रहे हो कि सत्तर परसेंट का हुआ। अब क्या बोला है देखो, कहता है कि इसके आगे यदि लागत मूल्य, लागत मूल्य का मतलब कॉस्ट प्राइस पच्चीस परसेंट की वृद्धि हो जाए उसमें, मतलब अब सी पी सौ नहीं एक सौ पच्चीस हो जाए, लेकिन ये जो विक्रय मूल्य है ना ये समान रहे, मतलब ये अभी भी एक सौ सत्तर रहे। तो अब पहले तो आप ये बताओ अब प्रॉफिट कितना होगा। अब देखो एक सौ पच्चीस वाला सामान एक सौ सत्तर में जा रहा है तो पैंतालीस का हमें प्रॉफिट होगा, और प्रॉफिट परसेंट अगर निकालना है तो आप समझ रहे हो नीचे सी पी रखना होता है परसेंट के लिए हंड्रेड। अब जब इसको आप कैलकुलेट करोगे पच्चीस से चार बारी घटा पाँच बारी, पाँच से नौ बारी, तो आप बोलोगे छत्तीस परसेंट का प्रॉफिट होगा। और हमसे पूछा है तो लाभ प्रतिशत में कितनी कमी हुई, तो जहाँ पहले लाभ प्रतिशत सत्तर था अब छत्तीस रह गया, तो आप देख पा रहे हो कमी चौंतीस की हुई, चौंतीस परसेंट इस क्वेश्चन का आंसर है। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, करिश्मा और अमृता। देखो ये दोनों क्या करते हैं, एक गोलाकार मैदान के चारों ओर दौड़ते हैं और एक राउंड को पूरा करने में करिश्मा को अड़तालीस सेकंड और अमृता को छप्पन सेकंड लगते हैं। कहने का मतलब है अगर इस पॉइंट से इन्होंने शुरू किया था तो एक पूरा चक्कर काटने में करिश्मा को टाइम लगता है देखो अड़तालीस सेकंड और उसी तरीके से अमृता को लगता है छप्पन सेकंड। तो हमसे पूछा है कि वे एक ही दिशा में एक साथ शुरू करती है, वो मैंने आपको समझा दिया। तो एक ही स्थान पर फिर से कितने समय बाद मिलेगी? तो मान लो कि जैसे यहाँ से उन्होंने शुरुआत की थी तो दोबारा इसी पॉइंट पर आने में उनको कितना टाइम लगेगा। अब ये कॉन्सेप्ट देखो आप समझते हो, हमें इन दोनों का एलसीएम लेना होगा और जो एलसीएम होगा ना वो टाइम हमें पता चल गया तो हम बताएंगे इतने समय बाद ही हमेशा उसी बिंदु पर मिलते रहेंगे। एलसीएम क्या होगा? तो आठ से देखो ये दोनों नंबर आपको कटते नज़र आ रहे होंगे, छः बारी और आठ से ये सात बारी। अब देखो आठ को आप एक बारी लिखोगे क्योंकि कॉमन है, और इसके अलावा छः और सात क्योंकि को प्राइम है आप इनको भी साथ में लिख दो, तो ये बनेगा इनका एलसीएम। अच्छा, मल्टीप्लाई करने पे ये तीन सौ छत्तीस सेकंड बनेगा और तीन सौ छत्तीस सेकंड में तीन सौ सेकंड तो पाँच मिनट बना देते हैं और ऊपर के छत्तीस सेकंड अलग, तो आप बोलोगे पाँच मिनट और छत्तीस सेकंड लगेंगे इनको मिलने में। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, कहता है कि बारह किलोग्राम गेहूं का विक्रय मूल्य, यहाँ लिख देते हैं जो एसपी है बारह किलोग्राम गेहूं का, वो बराबर किसके है, क्रय मूल्य नौ किलोग्राम गेहूं के। तो हमसे पूछा है कि यहाँ पर लाभ या हानि जो भी हो रही है वो कितने परसेंट की है। अब ये आपने देखो पढ़ रखा होगा, अगर जो हम इसको पलट दें तो क्या होता है कि ये रुपीस में बन जाती है, मतलब यहाँ आप लिखोगे नौ रुपये और यहाँ आप लिखोगे बारह रुपये, कि हमने जितना सामान ख़रीदा बारह रुपये में, बिल्कुल वो सारा सामान हमने नौ रुपये में बेच दिया। तो आप देख पा रहे हो यहाँ पर लॉस है, तीन का लॉस है। लॉस परसेंट निकालने के लिए आप समझते हो नीचे सीपी को रखना होता है यानी बारह और परसेंट के लिए हंड्रेड, बाकी वन बाय फोर आप समझ रहे हो पच्चीस परसेंट का यहाँ पर रहेगा लॉस। तो पहला सेक्शन भाई यहाँ पर मतलब कंप्लीट होता है और जल्द ही कल दूसरी वीडियो आपको मिलेगी जिसमें सेकंड पार्ट रहेगा। जब तक आप इसको कंप्लीट करो। Thank you.